वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही दवाओं से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं amoxicillin capsule के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये कैप्सूल कौन सी कैटेगरी की दवा है, इसके कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, इस दवा का प्रयोग कहां-कहां किया जाता है, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट है और ये दवा हमारे शरीर में किस तरीके से कार्य करती है। वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, amoxicillin एक प्रकार की ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है। इसे बीटा लैक्टम ग्रुप में रखा गया है और ये अमीनो पेनिसिलिन की श्रेणी में आती है। दोस्तों, अगर हम इसकी डोजेस फॉर्म की बात करें तो ये capsule form, dispersible tablet form, suspension form व इंजेक्टेबल फॉर्म में अवेलेबल रहती है। दोस्तों, अगर हम इसके पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में बात करें तो ये सन फार्मा की mox 500 mg, Cipla की नोवा mox 500 capsule, Pfizer की वाई mox 500 mg capsule, इसी तरीके से एलमॉक्स, सिपमॉक्स, ट्राइमॉक्स, एमॉक्सिल और मोक्साटेक नाम से भी ये मार्केट में मिल जाती है। दोस्तों, ये दवा आपके एरिया वाइज व डॉक्टर वाइज अलग-अलग ब्रांड नेम से मिलेगी। आप इसकी जेनेरिक फॉर्म भी काम में ले सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि amoxicillin capsule हमारे शरीर में किस तरीके से कार्य करता है। दोस्तों, amoxicillin bacteria की सेल वाल यानी कि कोशिका भित्ति के निर्माण को नहीं होने देती है, जिससे कि bacteria मर जाता है। यानी कि bacteria को जीवित रहने के लिए उसके अंदर सेल वाल का होना बहुत ही ज़रूरी है और ये दवा सेल वाल के निर्माण को ही रोक देती है। दोस्तों, अगर हम इसके यूजेस के बारे में बात करें तो ये bacterial infection को ख़त्म करने में काम में लाई जाती है। इसका प्रयोग urinary tract infection यानी कि यूटीआई में किया जाता है। यूटीआई के अंदर मरीज को पेशाब में जलन, दर्द व पेशाब के साथ कभी-कभी पस का आना भी रहता है। फीमेल की बात करें तो फीमेल पेशेंट के अंदर वेजाइनल डिस्चार्ज भी हो सकता है। इसके ट्रीटमेंट में डॉक्टर द्वारा amoxicillin capsule प्रेस्क्राइब किया जाता है।
दोस्तों, इसका प्रयोग मिडल ईयर इन्फेक्शन में भी किया जाता है, जिसके अंदर मरीज के कान में दर्द होना, दर्द के कारण बुखार का आना, कान का बहना आदि हो सकता है। इसमें भी ये दवा डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, इसका प्रयोग गोनोरिया डिजीज़ में भी किया जाता है, जो कि महिलाओं और पुरुषों में जननांगों की एक बीमारी है और ये एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलती है। इसमें भी इस दवा को प्रयोग में लिया जा सकता है। इसके अलावा टॉन्सिलाइटिस में भी इस दवा को काम में लिया जाता है। दोस्तों, टॉन्सिलाइटिस के अंदर टॉन्सिल्स के इन्फेक्शन हो जाने के कारण इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जिससे कि मरीज के गले में सूजन आ जाती है। वहाँ पर भी ये दवा डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, amoxicillin का उपयोग typhoid fever के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है। दोस्तों, typhoid fever सामान्यतः कंटामिनेटेड फूड और वाटर की वजह से होता है, जो कि स्टोमक व लीवर में इन्फेक्शन होने की वजह से हो सकता है। उसको ठीक करने में भी डॉक्टर द्वारा amoxicillin को प्रेस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, amoxicillin का उपयोग respiratory tract infection जैसे कि pneumonia में भी किया जा सकता है। इसके अलावा skin infection, soft tissue infection, otitis media, upper respiratory tract infection, Helicobacter pylori infection, Lyme disease, dental abscesses में भी इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, amoxicillin जनरली टेबलेट व कैप्सूल फॉर्म में 125 mg, 250 mg और 500 mg में अवेलेबल रहता है। अगर हम इसकी डोज के बारे में बात करें तो 500 mg capsule सुबह व शाम दिन में दो बार यानी पाँच दिन तक लिया जा सकता है। अगर सीवियर इन्फेक्शन है तो 500 mg capsule को दिन में तीन बार भी कम से कम लिया जाता है। दोस्तों, इस दवा को हमेशा डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के अनुसार ही लेना चाहिए और इसकी डोज को कभी भी मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि किसी भी antibiotic को अगर सेल्फ मेडिकेशन करते हैं या फिर डोज को मिस करते हैं तो antibiotic रेजिस्टेंस डेवलप होने का खतरा रहता है। और दोस्तों, इस दवा को हमेशा खाना खाने के बाद ही लिया जाना चाहिए। अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका सबसे कॉमन साइड इफ़ेक्ट है डायरिया यानी कि दस्त लगना। इसके अलावा जॉइंट पेन भी हो सकता है और जॉइंट पेन की वजह से पेशेंट के अंदर बुखार भी आ सकता है। दोस्तों, कभी-कभी महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान हेवी पीरियड्स भी होने के चांसेस रहते हैं। इसके अलावा रैशेज, वॉमिटिंग, एलर्जिक रिएक्शन आदि साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। इसके अतिरिक्त अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको मिले तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना है। दोस्तों, इस दवा को प्रेगनेंसी के दौरान भी डॉक्टर की सलाह पे लिया जा सकता है।
इसके अतिरिक्त दोस्तों, अगर कोई भी मरीज पेनिसिलिन से एलर्जिक है तो जब कभी भी ये मेडिसिन ले तो उसे हमेशा डॉक्टर से सलाह लेके ही इस दवा को लेना है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी amoxicillin capsule 500 mg के बारे में। दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, जिससे नई-नई जानकारी आपको सही समय पर मिलती रहे। एक बार फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।